दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर और स्टार्ट करते हैं आज का एक लेटेस्ट अपडेट। मेरा नाम अमन और हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना ये जो आज का एनालिसिस है। आज का टॉपिक और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है current affair point of view से, ठीक है। टॉपिक क्या है कि देखिए रिसेंटली मैंने आपको कल बताया था अब्राहम अकॉर्ड के बारे में और मैंने उसमें एक चीज़ बताई थी कि जो अमेरिका है, अमेरिका एक मेन पार्टी है जो कि अब्राहम अकॉर्ड को जिसने स्टार्ट करवाया था, ठीक है। अब मुद्दा ये उठता है कि अमेरिका को दोबारा इस मुद्दे में आना पड़ रहा है, ठीक है। क्यों आना पड़ रहा है? Because world peace is required now, ठीक है। इसराइल, फलस्तीन और गाजा का ये जो इशू चल रहा है इसमें जो बाइडेन ने इंटरफेयर किया है, interfere in the sense good manner में, ठीक है, अच्छे तरीके से। अब हुआ क्या कि जो बाइडेन ने, ठीक है, रिसेंटली ऐसा न्यूज़ में आया है कि जो बाइडेन ने, ठीक है, नेतन्याहू जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर है उन्हें कॉल किया। अब कॉल करने का कारण क्या रहा था, ठीक है, ये चाहते हैं कि जो इजराइल इस समय पैलेस्टीन और गाजा में कर रहा है, ठीक है, वो सही है या गलत है इसका कोई एनालिसिस नहीं है, ठीक है, सही है या गलत है इसका कोई एनालिसिस नहीं है। बस इतना चाहता है कि सीज फायर हो जाए, सीज फायर हो जाए गाजा में इजराइल और पैलेस्टीन का और ज्यादा, ठीक है, जो ये जो बहुत ही ज्यादा अटैक हो रहे हैं ये रुक जाए, ठीक है, बस शांति कायम हो जाए, बस व्हाइट हाउस ये चाहता है, ठीक है। फिलहाल में तो व्हाइट हाउस यही चाहता है, इसलिए जो है जो बाइडेन ने रिसेंटली, ठीक है, नेतन्याहू को कॉल किया। अब उसका आप अब ये कहेंगे कि सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी के मैटर पे ही इन्होंने कॉल किया या फिर और भी बहुत सारे रीजन है, इसके और भी बहुत सारे रीजन है, ठीक है, बहुत सारे रीजन है। अब देख ही लेते हैं। देखिए जैसे अमेरिका में दो पार्टीज हैं, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक पार्टीज हैं, ठीक है, तो इन दोनों का अलग से प्रेशर पड़ रहा है जो बाइडेन के ऊपर कि आप, ठीक है, इस पूरे इशू को एक अच्छे तरीके से हैंडल करिए, ठीक है। और इवन जो प्रो पैलेस्टीन जो, ठीक है, लोग अमेरिका में रह रहे हैं उनका भी प्रेशर जो बाइडेन पे बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इवन जो पैलेस्टीन के जो रिप्रेजेंटेटिव है उनके साथ भी जो बाइडेन की बात हुई है रिसेंटली, तो उन्होंने भी कहा है कि एक तरीके से ये शांति कायम होनी चाहिए, ठीक है, इसराइल को थोड़ा सा समझाना चाहिए इसके मैटर में। और भी बहुत सारे रीजन है, कह सकते हैं यूनाइटेड नेशन में पैलेस्टीन के एक रिप्रेजेंटेटिव हैं, इनके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, रियाद मंसूर, ठीक है, इन्होंने इस चीज को शेमफुल एक्ट कहा है कि यूनाइटेड नेशन अभी तक इंटरफेयर नहीं किया, ठीक है, इसराइल का जो एक्ट है उस पर यूनाइटेड नेशन अभी तक इंटरफेयर नहीं किया, कहने का मतलब डायरेक्टली अमेरिका इंटरफेयर नहीं किया, ठीक है। तो ये वर्ल्ड प्रेशर है जिसकी वजह से जो बाइडेन ने नेतन्याहू को कॉल किया, ठीक है। और भी बहुत सारे कारण हैं, ठीक है, कारण बहुत सारे। एक कारण और भी है कि नेतन्याहू और बाइडेन एक दूसरे को 30 सालों से जानते हैं डिप्लोमेटिक मैटर में और प्राइवेट, ठीक है, एसोसिएशन से भी, ठीक है, तो ये भी फैक्टर हो सकता है कि उन्होंने पर्सनली उन्हें कॉल किया। अब रिप्लाई क्या रहा नेतन्याहू का, रिप्लाई क्या रहा? सीज फायर रुकना चाहिए, क्या उन्होंने हाँ बोला होगा या ना बोला होगा या कुछ और? देखो जो एग्जैक्टली न्यूज आई है उससे हम डायरेक्टली ये तो नहीं कह सकते कि कन्वर्सेशन डायरेक्ट क्या था, लेकिन उनकी जो रिसेंट स्टेटमेंट है, नेतन्याहू की जो रिसेंट स्टेटमेंट है, उससे साफ पता लगता है कि उन्होंने, ठीक है, जो बिडेन के इस प्रपोजल को ठुकरा दिया है, ठीक है। उनकी जो रिसेंट स्टेटमेंट है, कॉन्फ्रेंस में स्टेटमेंट है, हमास के ऊपर जो स्टेटमेंट है वो है only two ways they you can deal, conquer और डिटर। और वो कह रहे हैं कि हम अभी तक सिर्फ डिटर कर रहे हैं, ठीक है। और एक चीज और इंपॉर्टेंट है जो उन्होंने कहा है, determined to continue this operation until its aim is met. ये क्लियर कट डिफाइन करता है कि नेतन्याहू ने जो बिडेन के प्रपोजल को क्या है, रिजेक्ट किया है और ये काम करते रहेंगे, गाजा पे अटैक होता रहेगा, एयर स्ट्राइक्स होती रहेंगी जब तक इस बात का सॉल्यूशन नहीं निकल आता। और ये नेतन्याहू का कहना है कि ये अपनी कंट्री को डिफेंड कर रहे हैं और इनके पास राइट है कि वो अपनी कंट्री, अपने सिविलियंस को डिफेंड कर सके। तो क्लियर कट साफ होता है कि जो बिडेन ने जो एफर्ट्स दिखाए उसको नेतन्याहू ने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। अब एक पॉइंट और आता है कि अमेरिका ने कुछ बोला इसराइल को और इसराइल वो अभी नहीं माना। हालांकि ऐसा नहीं कि इसराइल और अमेरिका दुश्मन है, ठीक है। इसराइल को, ठीक है, बहुत बार सेफगार्ड किया अमेरिका ने यूनाइटेड नेशन में, ठीक है, और ये बहुत अच्छे दोस्त माने जाते हैं इसराइल और अमेरिका। जो बिडेन और नेतन्याहू में बहुत अच्छी दोस्ती भी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कोई दुश्मन है, बस ये है कि इस समय इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने अपने सिविलियंस, अपनी कंट्री, अपने प्रेस्टीज के ऊपर ज्यादा फोकस किया है, ठीक है। इससे कोई दुश्मनी नहीं बढ़ेगी। अब फैक्ट ये आता है कि इंडिया का क्या इसमें रोल होना चाहिए। देखिए, इंडिया को हमेशा, मैं हमेशा कहता हूं कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट पे चलना चाहिए। इंडिया को अभी वैसे इतना इंटरफेयर करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ एक कंजर्वेशन कन्वर्सेशन है, उसमें इंटरफेयर करने की इंडिया को जरूरत नहीं है, ठीक है। जब रशिया फ्रांस इन्वॉल्व होगा तब इंडिया को थोड़ा सा नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट पे जाना चाहिए कि वो किसी की भी तरफ नहीं है, supporting all and India just want peace. India को पीस पे फोकस करना चाहिए। तो ये आज का करंट अफेयर है जिसमें हमें ये सब चीजें पता होनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें जो आज का करंट अफेयर आ सकता है कि फलस्तीन के रिप्रेजेंटेटिव यूनाइटेड नेशन में कौन है, रियाद मंसूर है, ठीक है, रियाद मंसूर है। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जो हमारा अब्राहम अकॉर्ड का क्वेश्चन था वो तो मैंने आपको पहले भी बता दिया, ठीक है। और अमेरिका में कौन सी दो पार्टीज हैं तो इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, तो याद रखिएगा बेटा डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक पार्टी है, ठीक है, इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और बहुत सारी चीजें मैं अपडेट करता रहूंगा आपको, ऐसे अपडेट जो आपको मिलते रहेंगे। आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली मुझसे wifistudy पे पढ़ सकते हैं शाम को सात बजे, डेली बेसिस में सात बजे क्लास लेता हूं, तो आज भी मैं wifistudy पे क्लास लूंगा। और Unacademy के स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं, इस स्कॉलरशिप में आप हिस्सा बन सकते हैं। कैसे बनना है स्कॉलरशिप में हिस्सा, आपको बस संडे को अटेम्प्ट करना, पूरे कोर्सेज लाइव, ठीक है, Unacademy पे कंप्लीट आपको जीएस कोर्सेज मिल रहे हैं। रेफर कोड यूज करिए अमन इलेवन, तेईस तारीख से कोर्सेज स्टार्ट हैं। जैसे आप गोल चूज करते हो, एसएससी गोल सिलेक्ट करिए, गेट्स में क्लिक करिए, मंथ सिलेक्ट करिए और रेफर कोड यूज करिए अमन इलेवन। तो आज के लिए बस वीडियो में इतना ही। होप आपको एनालिसिस क्लियर हुआ हो, ठीक है, और देखते हैं होप कि पीस कायम रहा है, ठीक है, सभी देशों के बीच में, ठीक है। मिलते हैं अपनी सात बजे वाली wifistudy की सेशन में, ठीक है। धन्यवाद आप सभी का, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।